नमस्कार व्यूअर्स, sindoor ki keemat season two में देखने को मिला काफ़ी ट्विस्ट एंड टर्न से, जहां पर देखने को मिला कि अब यहां पर राणा मीठी को तो घर से बाहर निकाल देता है, लेकिन उसकी इतनी ज़्यादा याद आ रही होती है कि वो बिल्कुल पागलों की तरह हो जाता है। जहां पर अब आग लग जाती है तो उसके अंदर अपनी जान देने की कोशिश करता है। राणा बोल देता है कि मैं मीठी की यादों को नहीं मिटा सकता हूँ और मीठी की यादें ही मुझे मार डालेंगी। जहाँ पर वो आग के अंदर कूदने लग जाता है तो उसे पकड़ लिया जाता है। दूसरी तरफ यहाँ पर मीठी भी माता रानी के सामने बैठी होती है, तभी वहाँ पर मंदिर में आग लग जाती है तो यहाँ पर आग को बुझा देती है, बोल देती है कि हम आप पर आँच भी नहीं आने देंगे। तभी वहाँ पर राणा के सामने जो आग लगी होती है वो भी बुझ जाती है और राणा शांत हो जाता है। लेकिन राणा मीठी के बिना रह नहीं पा रहा होता है, उसे हर पल मीठी की याद सता रही होती है। जहाँ पर अब एक बार फिर राणा और मीठी का होने वाला मिलन, जहाँ पर राणा पूरे परिवार के खिलाफ जाकर, यहाँ तक कि नानी के खिलाफ जाकर मीठी को वापस घर लेकर आएगा।